किसान साथियों नमस्कार मैं तेज परकास बोध सड़िया तैसी लटेली अर्याना से साथियों जैवी खेती करने वाले किसनों का सबका लग लग अपना अपना अनुभव है अपना अपना तजर्वा है मैं पिछले तीन साल से जैवे खेती कर रहा हूँ और गंजिवामरत बनाने का मेरा कुछ इस परकार का यह तजर्वा है इस में लगा दी गोबबर की फसलावसेश की और यह नेम की पत्ती आग की पत्ती और इसके उपर यह सर्शों की खाड़ गुड़ बेस्टन यह ऐसे करके अब दो लायर और लग जाएंगे मुझे सबसे बड़िया सबसे कमेनत का यही सिस्टम लगता है और लग बग 20 दिन से एक महिने के अंदर अंदर यह गंजे वामरत बिलकुल तयार इसमें वैस्ट डी कमपोजर लग बग दो बार तेन बार आजार पंदरास लिट्र के आसपास दूंगा पहले भी इसमें वैस्ट डी कमपोजर दिया हुआ है यह वैस्ट डी कमपोजर की वीलकुल एकदम बढ़िया भुर भुरा खाद बने हुआ है लेकिन इसमें अब यह शेर्शों की खाल है नेमाग की पत्ती, दतूरा की पत्ती, गुड बेस्सन, अब ये और मेला कि अब इसमें वैस्ट डीकमपोजर डाल के, पंदरा दिन में एक बार फिर इसमें काट लगा होगा, और मैंने देखा है, ये डालने के बाद डीएपी की यूरिया की बिल्कुल जरूरत ही नहीं रहत वैस्ट डीकमपोजर जरूर इसमें मैं हजार पंदरा सो, दो हजार लिटर के आसपास डाल दूगा, दो कुंटल सर्शनों के खड़, और लगवग 35 किलो के आसपास गुड था, और शर्शों की और बाजरा की फसलाओ से जो तूटड़ा पदारी ये डाल रखा है इसमें, धन्यवाद,